Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई आज हम बात करेंगे aman dhattarwal भैया के कॉलेज की, और जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं भी aman dhattarwal के भैया के कॉलेज में ही हूँ, जो कि है NSUT। मैं एक स्टूडेंट हूँ NSUT का, जो अभी सेकेंड ईयर मेरा ख़त्म हो चुका है और मैं थर्ड ईयर में आने वाला हूँ, मतलब थर्ड ईयर स्टार्ट हो चुका है एक तरीके से। तो भाई aman bhaiya ने ना चार साल पहले एक NSUT के रिव्यू पे एक वीडियो डाली थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी, ठीक है, जो कि भाई मोस्ट पॉपुलर वीडियो है NSUT के रिव्यू के ऊपर, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम उसका थोड़ा सा रियलिटी चेक करने की कोशिश करेंगे कि क्या चार साल बाद भी जो aman bhaiya ने जो फैक्टर्स बताए थे, जो सारी चीज़ें डिटेल में आपको बताई थी, क्या वो आज भी सही है, ठीक है। मैं एक स्टूडेंट होने के नाते जो अभी पढ़ रहा है NSUT के अंदर, उस कॉलेज के रिव्यू पे मैं अपने खुद के कमेंट्स करूंगा कि क्या भाई आज भी वो सारी बातें सच है, ठीक है, जो कि आपको यूट्यूब पे रिव्यू में दिखाई गई है। तो as a student of NSUT मैं उस पर थोड़ा सा रियलिटी चेक देने की कोशिश करूंगा कि चार साल बाद भी क्या वो बातें सच है, क्योंकि भाई चार साल में तो भाई जाहिर सी बात है कॉलेज का ज़मीन और आसमान दोनों चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो आज हम बताएंगे कि क्या उसमें कौन-कौन सी चीज़ें अब भी सेम है NSUT के अंदर, जो aman dhattarwal भैया के टाइम का NSUT था और जो आज NSUT है, उसमें क्या-क्या फ़र्क देखने को आपको मिल रहे हैं। तो भाई इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद यही है कि पहला कि आपको एक NSUT college का रिव्यू मिल जाए एक करंट NSUT के स्टूडेंट से, ठीक है, ताकि आपको पता लग जाए कि क्या हाल चाल है अभी NSUT के, प्लेसमेंट वगैरह कैसी है इस टाइम, करंट टाइम पे, ठीक है। और दूसरा, आपको जो आपने जो वीडियो देखी ही होगी ना, उसमें आपको पता लग जाए कि अब क्या वो सारी बातें सच हैं NSUT के लिए, ठीक है। क्या जो aman dhattarwal भैया ने अपने कॉलेज के, अपने कॉलेज के टाइम पे जो अपने कॉलेज के बारे में बातें बताई थी, क्या वो चार साल बाद आज भी सच है या फिर नहीं है भाई। एंड भाई इस रियलिटी चेक करने के लिए मैंने सिर्फ इसी वीडियो को इसलिए चुना क्योंकि भाई आप में से ज़्यादातर लोग इस वीडियो को देख चुके हैं ऑलरेडी, और जो नए बच्चे हैं ना वो जब सर्च करते हैं ना NSUT review के बारे में, तो भाई जो जाहिर सी बात है जिस वीडियो पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ होते हैं वही जो बच्चा आता है वो उसी वीडियो को देखना प्रेफर करता है। साथ में उस वीडियो के साथ जब अगर aman dhattarwal भैया की वो वीडियो हो तो, तो भाई बच्चा हमेशा उसी को देखना प्रेफर करेगा। इसलिए मैंने स्पेशली ये वीडियो चुनी है उसका रियलिटी चेक करने के लिए, क्यों। और थोड़ी और एक और बात, ये थोड़ी पुरानी भी है तो अब कॉलेज में थोड़े से चेंज आ चुके हैं, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। और भी मो और भी काफ़ी पॉपुलर यूट्यूब वीडियोस हैं जिनमें NSUT का रिव्यू किया गया है, बट इसका रियलिटी चेक मैंने ज़रूरी समझा, और क्यों समझा वो मैंने आपको वीडियो में पहले बता दिया है भाई। एंड भाई पहली बात, ये कोई कंट्रोवर्शियल वीडियो नहीं है भाई, मैं खुद aman dhattarwal भैया का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ठीक है। हम सब आज इतने अवेयर हैं वो सिर्फ aman bhaiya और shradha didi की वीडियो की वजह से ही है, ठीक है भाई। तो ये कोई कंट्रोवर्शियल वीडियो नहीं है, पर खैर चलो शुरू करते हैं। चलो भाई यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इससे पहले थोड़ा सा वो मोड ऑफ एडमिशन वगैरह का पार्ट था वो मैंने काट दिया है, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं।
के थ्रू ही एडमिशन होता है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़।
कर लेते हैं तो कट ऑफ में कंप्यूटर इंजीनियरिंग देख लेते हैं, उसी में सबका इंटरेस्ट होता है ज़्यादा। तो four thousand three hundred seventy seven गई है, और अगर आउटसाइड दिल्ली के बच्चे हो यार तो आपकी कट ऑफ जाएगी दो हज़ार समथिंग, ठीक है।
ये थोड़ा ये थोड़ा छोटा छोटा सा लिखा हुआ है इन्होंने कट ऑफ, ठीक है, कोई नहीं देख लेना, थोड़ा सा बोल दूंगा मैं।
और बाकी वीडियो पॉज करके आप देख सकते हो। अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें, फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो भाई आपकी
तो भाई कट ऑफ में तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है, ठीक है। तब जाती थी ये दो चार हज़ार के आसपास, ठीक है। अब जो सबसे अच्छी ब्रांच है NSUT की सी एस ए आई, उसमें जाती है चार हज़ार के आसपास। बाकी जो अपनी सी एस ई है उसमें दस हज़ार ग्यारह हज़ार तक आराम से एडमिशन मिल रहा होता है, ठीक है। तो पहले अगर आप देखो तो कट ऑफ जाती थी सी एस ई की अपनी चार हज़ार के आसपास, अब जाती है दस हज़ार के आसपास, ठीक है। और जो सी एस ए आई है उसकी भी पाँच छः हज़ार के आसपास एडमिशन मिल जाता है भाई। और भाई ज़्यादा अगर आपको कट ऑफ के बारे में जानना है तो मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है, उसके लिए आई बटन पे दिख रहा होगा या फिर मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इस वीडियो के बाद उसको भी देख लेना। तो भाई अब बात कर लेते हैं हम फीस वगैरह की। मतलब
इंस्टीट्यूट फ़ीस है लगभग डेढ़ लाख रुपए, और ये हर साल बढ़ती जा रही है। मतलब जब मैंने एडमिशन लिया था तब नाइन्टी सिक्स थाउजेंड फ़ीस थी, मेरे सीनियर्स के टाइम में पचास हज़ार रुपये फ़ीस थी। तो आपके टाइम में डेढ़ लाख रुपए फ़ीस होगी, और ये फर्स्ट ईयर की है, सेकेंड ईयर में हो सकता है दस पंद्रह हज़ार और बढ़ा दें। हॉस्टल एंड मेस फ़ीस की बात करें तो तीस से पैंतीस हज़ार पर
अब इस पे मैं बता देता हूँ, जो आज जो फीस है ना NSUT की, वो है अराउंड 2.2 लाख रुपीस, ठीक है। जो अभी फर्स्ट ईयर आया था उसकी 2.2 लाख रुपीस थी और ये हर साल बढ़ती रहती है, ठीक है। जो अभी फर्स्ट ईयर आया था उन्होंने फर्स्ट ईयर में 2.2 लाख दिए थे, उसके अगले ईयर में वो टू पॉइंट टू, दो लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ देंगे और उसके बाद वो देंगे दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है। तो अब जो नया बैच आने वाला है उसकी फ़ीस होगी two lakh twenty nine thousand for first year, ठीक है। और फॉर सेकेंड ईयर ये होगी टू लाख फोर्टी थाउजेंड और ऐसे ही आपके दस पंद्रह हज़ार रुपये हर साल बढ़ते रहते हैं भाई, ठीक है।
पर सेमेस्टर लगते हैं, साल में दो सेमेस्टर होते हैं तो इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दो, पर ईयर आ जाएगा आपका। जो गर्ल्स हॉस्टल है यार, दो गर्ल्स हॉस्टल हैं, उसमें से एक गर्ल्स हॉस्टल में एसी लगा हुआ है तो उसकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा है, उसकी अराउंड फोर्टी थाउजेंड के करीब पहुंच जाती है। अब अगर हम प्लेसमेंट्स की बात करें तो ये इस कॉलेज की जान है, ठीक है। NSUT सिर्फ मतलब बेस्ट चीज़ क्या है तो प्लेसमेंट्स।
तो अब भाई आ गया मेन मुद्दा प्लेसमेंट्स, ठीक है। प्लेसमेंट्स की अब हम बात कर लेते हैं।
तो आ, हमारे कॉलेज ने यार एज सच कोई ऑफिशियल प्लेसमेंट रिकॉर्ड नहीं निकाल रखा जिसको मैं आपको दिखा सकूं कि भाई ये एवरेज प्लेसमेंट है, ये हाईएस्ट पैकेज गया है। पर मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ तो मेरे को प्लेसमेंट्स वैसे पता है। तो इस साल यार हमारे यहाँ लगभग, इस साल क्या हर साल ही सारी कंपनीज आती हैं। बेसिकली आपकी जो भी आईआईटी दिल्ली में जा रही है ना, उनमें से मेजॉरिटी टेक कंपनीज, सारी नहीं, कोर कंपनीज की
उस टाइम तक नहीं निकाल रखा था भाई, पर अब थोड़ा थोड़ा सा निकाल दिया ओवरऑल NSUT का, ठीक है। तो उसके लिए भी मैंने आपको आपके लिए सेपरेट वीडियो बना रही है, बना रखी है, वो आपको आई बटन और लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको बाद में आप जाके आप देख सकते हो, ठीक है भाई।
की बात नहीं कर रहा मैं, पर जो टेक कंपनीज हैं वो सारी यहाँ पे डेफिनेटली विजिट करती हैं, सारी नहीं तो नब्बे परसेंट तो पक्का करती हैं, ठीक है। तो आपकी अमेज़ॉन भी आई है, एप्पल भी आई है, और आपकी माइक्रोसॉफ्ट भी आई थी, आपकी गोल्डमैन सैक्स भी आई है, आपकी अडोबी भी आई है, आपकी एयरटेल भी आई है, सैमसंग भी आई है, और ऐसी डेढ़ सौ दो सौ कंपनीज और भी आई थी, ठीक है। तो फिर भी एवरेज प्लेसमेंट्स की बात करें तो लगभग आठ से साढ़े दस लाख के बीच में रहा होगा, ठीक है, अगर हम सारी स्ट्रीम्स का पूरे कॉलेज का एवरेज पैकेज देखें तो। और हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो यार I guess डोमेस्टिक जो है, डोमेस्टिक मतलब जो इंडिया में आपको मिला है,
तो भाई ये पहले के टाइम पे इतनी कंपनीज आती थी अपने NSUT के अंदर, और आज का सिनेरियो बताऊँ ना तो भाई आज भी ये सारी कंपनीज जो सारी ही बड़ी बड़ी कंपनीज है ना NSUT के अंदर आती ज़रूर है, ठीक है। आपको और प्लेसमेंट भी होती है उन बच्चों की इन कंपनीज में, ठीक है। जो आपका पिछले साल का हाईएस्ट पैकेज गया था NSUT का हाईएस्ट डोमेस्टिक, वो एप्पल में लगा था एक बच्चे का 64 लैक्स पर एनम का, ठीक है, ऑन कैंपस। साथ में थर्ड ईयर में माइक्रोसॉफ्ट में काफ़ी बच्चों की इंटर्न लगी, स्प्रिंकलर में काफ़ी बच्चों की इंटर्न लगी, जो कि 2 लाख पर मंथ स्टाइपेंड देती है एक इंटर्नशिप में, ठीक है भाई। तो प्लेसमेंट तो यार बहुत गजब की है ही NSUT की, ये बात तो भाई ऑलमोस्ट सभी को पता है, ठीक है। और ये सारी कंपनीज जो भैया ने बताई है ना, सारी बड़ी बड़ी कंपनीज अभी भी NSUT के अंदर उतने ही अमाउंट में आती है भाई, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही हुआ है, कम नहीं हुआ है, ठीक है, कंपनीज़ का आना।
वो अराउंड पचास लाख के करीब कुछ गया है। सेकंड हाईएस्ट माइक्रोसॉफ्ट है, फोर्टी
और आपका एवरेज प्लेसमेंट्स बताऊं, मैंने उस वीडियो में बताई रखा है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, 16.5 लैक्स पर एनम जो है अब एवरेज पैकेज है NSUT का।
फोर्टी लाख समथिंग। उसके बाद कुछ कुछ कंपनीज हैं। अब
तो भाई ये होगी आपकी प्लेसमेंट्स की बात, आगे गुड थिंग्स की बात करेंगे भैया, वो देख लेते हैं।
सबसे पहली बात, अमेजिंग प्लेसमेंट्स, आपके मम्मी पापा बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे, ठीक है। सेकंड है कोडिंग एनवायरनमेंट बहुत सॉलिड है इस कॉलेज का। मतलब क्या भैया प्रोफेसर्स बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कॉलेज का बहुत अच्छा करिकुलम है? नहीं नहीं नहीं, प्रोफेसर्स ओके ओके, करिकुलम बहुत ख़राब है, पर जो बच्चों के अंदर एनवायरनमेंट है ना, क्योंकि यार सारे तगड़े बच्चे आ रहे हैं कॉलेज के अंदर, ठीक है, और एक प्रथा बनी हुई है कि हमें अच्छी प्लेसमेंट लेके जानी है, कंपनीज आती हैं, तो सारे बच्चे खुद से कोडिंग करते हैं, ठीक है। तो एक कोडिंग एनवायरनमेंट बहुत सॉलिड है, solid in the sense computer science और आईटी ब्रांच के बच्चे तो कोडिंग करते ही हैं, ईसी ब्रांच के बच्चे भी कोडिंग कर रहे होते हैं, मैकेनिकल ब्रांच के बच्चे भी कोडिंग कर रहे होते हैं, बायोटेक वाले बच्चे भी कोडिंग कर रहे होते हैं,
एंड भाई ये बात आज भी सही है, ठीक है। बहुत सारे मतलब नॉन सी एस ब्रांचेस के बच्चे भी कोडिंग की प्लेसमेंट्स निकाल रहे होते हैं, और आज भी जो मतलब बच्चा अगर पढ़ने में है ना अच्छा, तो भाई वो कोडिंग स्किल्स उस, उसकी अच्छी हैं, तो भाई वो ब्रांच उसकी शायद थोड़ी सी छोटी भी हो, फिर भी वो एक बड़ा पैकेज, अच्छा पैकेज निकाल सकता है भाई कॉलेज से।
आधा कॉलेज कोडिंग कर रहा होता है। नेक्स्ट है यार कैंपस साइज काफ़ी बड़ी है, अराउंड 150 एकड़ है। अब 150 एकड़ सबसे
भाई dtu पता नहीं अब तो 300 एकड़ नहीं है, पता नहीं पहले होगा या नहीं, बट अब जो है dtu का वो अराउंड 160 एकड़ है, ठीक है, 165, 160, 165, ठीक है। और NSUT है 145 एकड़, ठीक है।
से बड़ा नहीं होता यार, ठीक है। जैसे अगर हम आपकी dtu की बात करें तो वो अराउंड कुछ 300 एकड़ के करीब है, आपका आईआईटी दिल्ली 400 एकड़ के करीब है, ट्रिपल आईटी दिल्ली छोटा है आपका 25 एकड़ का है।
आपके जो हिंदू College और हंसराज, सेंट स्टीफेंस, ये जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के मेजॉरिटी College होते हैं, ये ट्वेंटी फाइव एकड़ के हैं। तो उसके
ये भाई भैया ने बताया कि तब उनके टाइम पे लगभग हज़ार बच्चों का हर साल admission होता था। तो भाई इस साल जो सिर्फ बीटेक की बैच स्ट्रेंथ है ना, वो आपकी 2200 के करीब है, ठीक है। एक बीटेक की जो फर्स्ट ईयर के बच्चे आएंगे उनमें 2200 बच्चे होंगे, ठीक है। और बाकी सारे कोर्सेज भी आ चुके हैं, लाइक एमबीए हो गया, मतलब बाकी सारे कोर्सेज आ चुके हैं, फैशन टेक्नोलॉजी हो गया, अपना बीबीए, पीएचडी और अपना एमएससी भी डाल दिए इन्होंने। तो बहुत सारे कोर्सेज आ गए भाई, अब पूरा फुल्ली यूनिवर्सिटी बन चुका है भाई कैंपस इस वजह से।
के हिसाब से डेढ़ सौ एकड़ वन फिफ्टी बहुत बड़ा होता है। और हमारे College में यार नंबर ऑफ
तो भाई लोकेशन तो आज भी वैसी ही होगी, ये तो सब आपको पता ही है, इसको थोड़ा स्किप करते हैं। इसके बाद भैया ने अपने फ्री टाइम की बात करी है, तो उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं।
लॉट्स ऑफ फ्री टाइम यार, ये आपका कोई भी सरकारी College क्यों ना हो, चाहे आपकी एन हो गई, चाहे आपकी आई हो गई, चाहे आपका NSUT हो गया, दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी हो गया, ठीक है, जितने भी सरकारी College हैं ना सब में बहुत ज़्यादा फ्री टाइम है। और अगर हम दिल्ली यूनिवर्सिटी में अगर आपका बी एस सी,
तो भाई अब फ्री टाइम यार मैं इस पे ज़्यादा कुछ कमेंट नहीं करना चाहूँगा, ये बच्चों पे होता है भाई फ्री टाइम के ऊपर, ठीक है। अटेंडेंस अपनी 75% मेंटेन करके चलनी होती है, ठीक है। 60% में अपना एफिडेविट लगाना पड़ता है बच्चे को, ठीक है। तो फ्री टाइम तो भाई बच्चे के ऊपर है यार, मतलब फ्री टाइम इतना कुछ ज़्यादा भी नहीं मिलता। बट अगर कंपेयर करें तो बाकी कॉलेजेस से तो भाई बहुत ज़्यादा फ्री टाइम है। लाइक अगर हम कंपेयर करें प्राइवेट कॉलेजेस से, जैसे भैया ने बताया एस आर एम वगैरह हो गए, तो इनके मुकाबले तो भाई बहुत ज़्यादा फ्री टाइम है, एकदम गवर्नमेंट College वाला माहौल है, ठीक है। तो फ्री टाइम तो मिल सक मिलता है बच्चों को, अपना खुद कुछ करने का बहुत टाइम मिलता है भाई, ठीक है। बट फ्री टाइम तो भाई बच्चे टू बच्चे पे डिपेंड करता है, तो वो मैं उतना नहीं कह सकता कि फ्री कुछ बच्चे आते हैं भाई कहते हैं कि भाई हमें NSUT में बिल्कुल टाइम ही नहीं मिल रहा, और कुछ बच्चे मैंने ऐसे भी देखे हैं जो कहते हैं कि भाई NSUT तो बहुत चिल है और बहुत टाइम मिलता है भाई हमें तो, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है। इसके बाद भैया ने फेस्ट की बात कर रखी है, वो भी देख लेते हैं।
हाँ, बस नाम बोलो सारी सोसाइटीज़ हैं, ठीक है। फेस्ट भी काफ़ी अच्छे होते हैं, मतलब और बेहतर हो सकते हैं। तो हमारा एक कल्चरल फेस्ट होता है मोक्षा, जिसके अंदर सेलिब्रिटीज़ वगैरह आते हैं और कुछ कुछ करके जाते हैं, ठीक है। फिर हमारे टेक फेस्ट भी होते हैं, फिर कुछ हमारे और भी दो तीन फेस्ट होते हैं, सोसाइटी के फेस्ट भी होते हैं, छोटे छोटे सोसाइटीज़ ने अपने अपने फेस्ट बना रखे हैं। आपकी फ्रेशर्स पार्टी हो जाएगी, मतलब ठीक है, काफ़ी है।
एंड भाई मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको अपनी जैक या फिर जोसा Counselling में आ, आपको हेल्प चाहिए, ठीक है, पर्सनल guidance आपको चाहिए, ठीक है, तो आप मेरी पर्सनल पेड Counselling ले सकते हैं, ठीक है। उसका मैंने डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन और अपने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, ठीक है। उसके लिए आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर अपने मेल पे मेल कर सकते हैं मुझे अगर आपको वो चाहिए तो, ठीक है। एंड भाई इसके अंदर आपको scholarship तक की असिस्टेंस दी जाएगी, ठीक है। scholarship तक के लिए आपको बताया जाएगा कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, ठीक है, और साथ में कौन कौन से आपको मतलब कि फॉर्म्स भरने हैं जिससे आपको scholarship मिल सकती है भाई, ठीक है। तो कोई पेड Counselling में ये नहीं बता रहा है, ठीक है। और आपको चॉइस फिलिंग वगैरह में पूरी हेल्प दी जाएगी, ठीक है, पूरी हंड्रेड परसेंट हेल्प दी जाएगी, कॉल और चैट पे डाउट सॉल्व किए जाएंगे, ठीक है भाई। तो I don't think कि इससे अच्छी पेड Counselling आपको कहीं पे भी पूरे यूट्यूब वगैरह पे मिल पाएगी भाई। हाँ तो भाई हमारे फेस्ट होते हैं जो मेन होता है मोक्षा भाई, आ, अब पहले से ज़्यादा भाई पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है मोक्षा, ठीक है। जो भैया के टाइम तक मोक्षा होता था मेरे ख्याल से अब उससे बहुत ज़्यादा अच्छा होने लग गया है, ठीक है। और जो इस साल का मोक्षा था ना वो पिछले साल के कंपैरिजन में बहुत ही अमेजिंग था यार, ठीक है। और मतलब जो अभी दो साल के मोक्षा गए हैं, जो मतलब लॉकडाउन के बाद हुए हैं, वो भाई दोनों ही बहुत ज़्यादा अच्छे रहे हैं, ठीक है भाई। और साथ में हमारा एक और फेस्ट होता है रेजोनेंस करके, वो इंट्रा कॉलेज फेस्ट होता है, ठीक है। और टेक फेस्ट वगैरह भी होते रहते हैं जैसा भैया बता रहे हैं। ये थोड़ा सा मैं दुख भरी बात हो गई कि फ्रेशर्स पार्टी बताया हुआ है भैया ने, बट भाई जब से मैं कॉलेज में आया हूँ तब से तो फ्रेशर पार्टी भाई हुई नहीं है, ठीक है। मतलब लॉकडाउन के बाद से तो फ्रेशर पार्टी नहीं हुई है भाई, ठीक है। थोड़ा थोड़ा ये करा देते हैं कॉलेज में कि एक फेस्ट करा देते हैं छोटा सा, जब जब मतलब फ्रेशर्स आते हैं, बट फ्रेशर पार्टी तो नहीं कहेंगे उसे, ठीक है। तो फ्रेशर पार्टी तो भाई नहीं होती है, मतलब अभी नहीं हो रही है, बाकी बात का तो मुझे नहीं पता।
बात करते हैं what are the bad things about NSUT. The bad things about NSUT are कि जो आपकी नीचे की स्ट्रीम्स है ना, हमारे कॉलेज में टोटल सात स्ट्रीम्स हैं, computer science, IT, ECE, mechanical, MPI, ICE और बीटी। I guess मैंने कोई मिस नहीं करी। तो ये जो बीटी, एमई और आईसी वाले बच्चे होते हैं ना यार, इनके लिए प्लेसमेंट के टाइम कोर कंपनी
अब भाई सात स्ट्रीम्स नहीं है कॉलेज के अंदर, अब काफ़ी सारी स्ट्रीम्स आ चुकी हैं, अराउंड लगभग पंद्रह सोलह स्ट्रीम्स हैं, ठीक है। लाइक काफ़ी सारी टेक ब्रांचेस आ चुकी हैं कॉलेज के अंदर, ठीक है। और एम पी आई जैसे भैया ने बताया, वो एम पी आई ब्रांच अब हट चुकी है भाई। अब आगे सुन लेते हैं।
नहीं आती। कोर कंपनी का क्या मतलब है? कोर कंपनी का मतलब ये है कि मान लो अगर आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ी तो चार साल बाद जो आपकी कंपनी आ रही है आपको प्लेसमेंट देने, वो मैकेनिकल आप इंजीनियरिंग से रिलेटेड है ही नहीं, कोर कंपनी नहीं है, बाकी कंपनी आपको उठा के ले जा रही है। जैसा मैंने बताया मैकेनिकल के बच्चे भी कोडिंग कर रहे होते हैं तो वो टेक कंपनीज में प्लेस हो रहे हैं, ठीक है। या फिर नॉन टेक कंपनीज आपको जैसे कि मैनेजमेंट वाली उठा के लेके जा रही है, ठीक है, आपको प्रोडक्ट एज प्रोडक्ट मैनेजर लेके जा रही है। तो जो आपने चार साल पढ़ाई की ना, उससे रिलेटेड कंपनी आपको लेके नहीं जा रही, पर जॉब फिर भी सबको मिल रही है, ठीक है, कोई टेक में, किसी को नॉन टेक में, ठीक है, पर कोर कंपनीज कम आ रही हैं। फील समझ रहा हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा फैक्ट यार, अगर आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग करनी है तो NSUT से मत करना, क्योंकि सेम रैंकिंग पे आपको दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी में भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग होपफुली मिल जाएगी। तो वहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग ज़्यादा अच्छी है, ठीक है, आपके आई आई टीज़ के लेवल की है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, और वहाँ पे जो कंपनीज आती हैं वो भी कोर कंपनीज आती हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। तो कोई कुछ बच्चे का इंटरेस्ट हो तो वहाँ पे जाना। अगर कंप्यूटर साइंस और IT stream की बात करें, एन एस आई टी कूद के आ जाओ, समझ गए, यहाँ पे बेटर है, बेटर नहीं है, सेम चीज़ है, ठीक है। मेरे को कमेंट सेक्शन में dtu वाले बच्चे उड़ा देंगे वरना, पर मतलब फील समझ गए ना आप। तो लैब्स एंड रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ कम है यार। अगर लैब्स की बात करें तो सरकारी कॉलेज है, समझ रहा हूँ, तो उतनी अच्छी लैब्स है नहीं। अभी भी वही पेंटियम थ्री, पेंटियम फोर वाले कंप्यूटर चल रहे हैं, जिनको पेंटियम फोर नहीं पता तो समझ गए ना कितना पुराना हो गया सिस्टम। और, और लैब्स की बात करें यार तो उनकी भी स्थिति इतनी अच्छी नहीं है। रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ पे अगर गौर दें तो वो भी बहुत ख़राब है यार, मतलब रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ उतनी ज़्यादा नहीं। अगर आपको रिसर्च में जाना है, लैब्स अच्छी चाहिए, तो सेम रैंकिंग पे, इनफैक्ट इससे कम रैंकिंग पे भी आपको ट्रिपल I T Delhi में एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है, किसमें, ट्रिपल I T Delhi में। तो वहाँ पे फैकल्टीज़ बहुत अच्छी हैं यार, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है। कैंपस साइज कम है, पच्चीस एकड़, पर मतलब जिन बच्चों को भी इसमें जाना है, NSUT और दिल्ली
ये जो लैब्स वाली चीज़ बताई उस पर मैं आपको क्लियरेंस दे देता हूँ कि भाई लैब्स अब भी पुरानी है कॉलेज के अंदर, बट वो जो पुरानी लैब्स है ना वो सिर्फ कोर ब्रांचेस की है, मतलब जो अपना इलेक्ट्रिकल आईसी वगैरह हो गई, इन सारी ब्रांचेस की जो लैब्स है ना वो आज भी पुरानी वाली है, उनमें बहुत सा ज़्यादा ही पुराने कंप्यूटर्स हैं, ठीक है। बट जो अभी C S C related like labs है ना, जो कंप्यूटर सेंटर्स है, वो भाई बहुत ज़्यादा एडवांस बन चुके हैं, ठीक है। अभी नए नए कंप्यूटर सेंटर्स खुले हैं, ठीक है। नया एआई सेंटर खोला गया है कॉलेज के अंदर अभी दो तीन साल पहले ही, ठीक है। तो भाई जो सी एस सी से रिलेटेड जो अपनी लैब्स है ना वो काफ़ी अच्छी हो गई हैं भाई, पहले के कंपैरिजन में तो बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई हैं, ठीक है। ए आई सेंटर खुल चुका है, ठीक है, और वो बहुत ही ज़्यादा मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा बड़े अच्छे लेवल पे खुला हुआ है, ठीक है, एआई वाला सेंटर।
टेक्निकल यूनिवर्सिटी मत आना, ट्रिपल I T Delhi चले जाना। नेक्स्ट यार हमारे कॉलेज में अटेंडेंस रूल है और ये लगभग सारे मेजोरिटी मेजोरिटी कॉलेजेस में अटेंडेंस रूल होता है सेवेंटी फाइव परसेंट, पर पचास परसेंट से भी काम चल जाता है हमारे साल तक, आने वाले सालों का मेरा को नहीं पता, ठीक है, पर अभी तक तो काम चल रहा था, हो सकता है दो साल बाद बंद कर दे। Talking about the hostel life, hostel life can be better, ठीक है, मतलब मस्त एकदम हॉस्टलर होना, दिल से बोल रहा हूँ, इससे अच्छी हो ही नहीं सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि एक तो यार हमारे हॉस्टल में सिर्फ सिंगल और डबल रूम है। अगर आप बाकी कॉलेजेस में जाओगे तो वहाँ पे हॉस्टलर्स तीन तीन बच्चे एक कमरे में पढ़े हैं, या फिर मिनिमम दो बच्चे एक कमरे में होते हैं, या चार चार बच्चे एक कमरे में। हमारे जो है यहाँ पे यार फर्स्ट ईयर का अलग हॉस्टल है, सेकंड ईयर का अलग हॉस्टल है, थर्ड ईयर का अलग हॉस्टल है, फोर्थ ईयर का अलग हॉस्टल है बॉयज़ में। और आपको सिंगल रूम और डबल रूम इन दो में ही एक चूज़ करना होता है, और वो भी मेजोरिटी जो कमरे हैं वो सारे सिंगल रूम है, तो अपनी एक प्राइवेसी रहती है, कोई ज़्यादा डिस्टर्ब विस्टर्ब एज सच, समझ लो ना।
तो भाई आज अगर मैं बात करूं तो आज भी भाई सेम ही है जैसा Aman Bhaiya ने बताया कि मतलब चार हॉस्टल हैं और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर सब अलग अलग हॉस्टल्स में रहते हैं, ठीक है। और सिंगल रूम और डबल रूम हॉस्टल्स हैं, ट्रिपल शेयरिंग हॉस्टल्स बॉयज़ के लिए नहीं है भाई।
और अगर हम खाने की बात करें यार तो मेस एडिबल है, मतलब समझ लो घर वाली फील तो नहीं आएगी, पर काफ़ी मतलब ख़राब नहीं है, अच्छा तो नहीं है, पर समझ गए ना तुम, सिक्स आउट ऑफ टेन।
ये यहाँ पे भैया थोड़ा सा मतलब कि बोल नहीं पाए अच्छे से, ठीक है, बट मैं थोड़ा सा अलग इंसान हूँ, मैं सीधा मुंह पे बोलने वाला इंसान हूँ, अगर कोई गलत लगे तो मैं बोल देता हूँ, ठीक है।
तो
तो भाई इसमें अगर मैं बताऊँ ना तो भाई जो मेस का खाना है ना, अगर आप फर्स्ट ईयर में जाओगे ना तो भाई स्ट्रेट फॉरवर्ड बताऊँ तो अच्छा नहीं लगेगा यार, बहुत बेकार खाना होता है, ऐसा बच्चे कहते हैं जो मतलब कि अपने फर्स्ट ईयर में आते हैं, ठीक है। बाद में तो यार थोड़ी आदत पड़ जाती है बच्चों को तो चल जाता है, ठीक है। बट जब फर्स्ट ईयर में नए नए बच्चे आते हैं ना तो मैंने काफ़ी बच्चों को देखा है कि भाई हॉस्टल छोड़ देते हैं बच्चे यार खाने की वजह से, ठीक है। तो खाना किसी किसी को नहीं पसंद आता है, वो हर किसी की टंग का भाई अलग अलग वो होता है, तो उसके हिसाब से हर एक बच्चे पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो भाई बच्चे ज़्यादातर होते हैं कि पीजी ले लेते हैं हॉस्टल छोड़ के भाई, क्योंकि उन्हें कुछ खाना पसंद नहीं आ रहा हो, हो, होता है, और कुछ बच्चों को नेटवर्क मतलब वाईफाई वगैरह की, की दिक्कत होती है, अच्छे से स्पीड वगैरह की दिक्कत होती है, ठीक है। तो मैंने देखे हैं कुछ बच्चे हॉस्टल चेंज करते हुए भाई, बट अगर जो सेकंड ईयर में होते हैं ना बच्चे, उनको तो मतलब आदत पड़ जाती है, तो इतना ज़्यादा उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता भाई।
दिन में चार बार खाना मिलता है, breakfast, lunch, snacks, dinner. Girls में भी सेम चलता है। गर्ल्स हॉस्टल में यार आपको चारों को अलग अलग नहीं मिलता, सारे सीनियर्स जूनियर सब एक जगह रहते हैं, बस दो हॉस्टल हैं, एक एसी है एक नॉन एसी है। जो एसी वाला हॉस्टल है वो जिनके मार्क्स अच्छे आते हैं उनको मिलता है, ठीक है। मतलब कितना घटिया रूल बना रखा है यार, मार्क्स अच्छे लेके आओ कॉलेज में तब एसी देंगे। अब यार कॉलेज एडमिशन के दौरान ना सारे बच्चों
हाँ भाई ये भी है, अब भी ये है ये रूल भाई कि मतलब जो जो अपना सी जी पे ज़्यादा अच्छी होगी उनको एसी वाला रूम मिलता है, और गर्ल्स में भाई ट्रिपल शेयरिंग रूम्स भी अवेलेबल होते हैं, ठीक है। ये आपको बताना चाहूँगा एडिशनली कि गर्ल्स में ट्रिपल शेयरिंग रूम्स ज़्यादातर अवेलेबल रहते हैं भाई। भाई इस वीडियो के अंदर आगे Aman Bhaiya ने बता रखा है कि क्या नाम है, tier one, tier two, tier three colleges के बारे में बता रखा है, ठीक है। और वो उस बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि मैंने अपने चैनल पे वो पहले ही बातें बता दी हैं भाई आपको। एंड भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हो, और मतलब जैक और जोसा से रिलेटेड सारी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगी भाई, ठीक है। एंड भाई अगेन ये कोई कंट्रोवर्शियल वीडियो टाइप में से मत लेके जाना भाई, मैं खुद Aman Bhaiya का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और ये कोई मैं कमियाँ वगैरह नहीं निकाल रहा था। मतलब ये था कि चार साल में जो अब चेंजेस आए हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता था। और ठीक है, और जो बच्चे मतलब सर्च करते हैं NSUT के रिव्यू को वो इसी वीडियो को देखते हैं क्योंकि ये मोस्ट पॉपुलर वीडियो है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है बच्चे मोस्ट पॉपुलर वीडियो को ही देखते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बना दी थी, ठीक है, कि मतलब चार साल में, चार साल पहले था ऐसा कॉलेज, तो चार साल बाद क्या क्या चेंजेस आए हैं, ठीक है। तो भाई aman dhattarwal भैया को मैं खुद बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब मेरे दिल में बहुत ज़्यादा प्यार है उनके लिए, मतलब और shradha didi के लिए, Aman Bhaiya के लिए, ठीक है। मतलब जो वो guidance देते हैं ना, उन्हीं की वजह से हम जैसे इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स अपडेट रह, रह पाते हैं और सारी चीज़ें हमें पता रहती हैं, अवेयर रह पाते हैं, ठीक है। तो भाई उनके लिए तो हैट्स ऑफ है भाई। तो अब हम वीडियो को ख़त्म करते हैं, ठीक है। अब यहाँ तक आ गए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.